दोस्तों आज की कहानी है बहू जैसा सामान मायके लेकर जा रही हो वैसा ही लेकर आना। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। मम्मी भाभी के पास आ चुके, उनका बैग तैयार है या नहीं? बहू अपना सामान पैक किया तुमने? वो मम्मी जी कुछ सामान तो मैंने रख लिया, बाकी दीदी देकर रख देगी, हमेशा वही तो तैयार करती है ना मेरा बैग। अरे ये क्या बात हुई, दो साल हो गए तुम्हें शादी होकर इस घर में आए, तुम्हारा बैग भी हम तैयार करें। मेरी बेटी पराई घर चली जाएगी, फिर कौन तेरा तैयार करेगा तुम्हारा बैग? अरे रहने दो मम्मी, भाभी के बस का तो ये भी नहीं है, मुझे ही करना पड़ेगा सब हमेशा की तरह। जरा दिखाओ तो भाभी क्या क्या रखा आपने? जी दीदी बस कुछ साड़ियाँ, मेकअप का सामान और ये ज्वेलरी है जो पहन कर जाऊंगी। हे भगवान, इतनी भारी साड़ियों का वहाँ क्या काम, पता भी है कितनी महंगी साड़ियाँ हैं, ये सब खराब कर के ले जाओगी मायके से, फिर यहाँ इनके ड्राइकल कौन का खर्चा बढ़ाओगी। निकालो इन्हें और हल्की साड़ियाँ रखो। दीदी एक साल बाद जा रही हूँ ना तो सोचा ये कुछ नहीं और भारी साड़ियाँ ले जाओ। अरे तो क्या हुआ, कोई पार्टी थोड़ी है वहाँ जो ये महंगी साड़ियाँ ले जाओ, ये तो हल्की साड़ियाँ रख लो, इन्हें जैसे मन करे वैसे पहना वहाँ। जी दीदी मेकअप बॉक्स दिखाओ जरा अपना दीदी। जी दीदी देखिए भाभी, ये क्रीम पाउडर और फेस वॉश तो आपके मायके में भी मिल सकता है ना, इन्हें भी साथ लेके जाओगी क्या? हद ये सब कुछ ठूक से भर लिया मानो फ्री का सामान, अभी मेरी नई नई शादी हुई है ना दीदी। तो वहाँ सब लड़कियाँ आ जाती और मेकअप का सामान देखने लगती है। बहू ने शर्माते हुए कहा, मेकअप तुम्हें करना या तुम्हारी बहनों को? तुम्हारी शादी में सबसे महंगा सामान लिया था हमने, ये बर्बाद करने के लिए थोड़ी है, जरूरत भर का रख लो बस। सही कर रही हो दीदी, निकाल दीजिए ये सामान। हाँ निकाल दिया, बाकी सारा मेकअप का सामान तो तुम्हारी शादी का ही बहुत बसा हुआ है, उसी में से कुछ रख दिया है, इतना बहुत है वहाँ के लिए। जी दीदी कुछ सीखो अपनी ननद से। बहू ये तुमसे पाँच साल छोटी है, फिर भी समझदारी में तुमसे कहीं आगे। जी मम्मी, दीदी ना हो तो सच में मेरा बैग तैयार ना हो पाए। अच्छा बहू गहने क्या क्या ले जा रही? मम्मी जी आपके पास ये सब, आप जो भी देना सही। अरे मेरे पास ये तो क्या हुआ, सब तुम्हारा ही तो है ना, मेरा कुछ है ना, मेरी बेटियों को कुछ सही है। मम्मी जी सुनिए ना, मंगलसूत्र टूटा हुआ है, दूसरा वाला मंगलसूत्र दे दो।
आज मेरा गला सुना है। थोड़ी सी सकुसाई, थोड़ी शर्माती बहू ने सासू माँ के कंधे से लटकते हुए धीरे से बड़े लाड़ में मुस्कुराकर बोला, हद है भाभी, फिर वही बात। भाई दूज मनाने तो जा रही है, ऐसा कौन सा समारोह हो रहा है वहाँ जो गहनों की नुमाइश करनी है? एक चैन पहले से पहन रखी है। मगर दीदी वो तो नकली है। तो क्या हुआ, ये तो बस हमें पता है ना, तुम्हारे मायके में किसी को क्या पता है कि ये नकली है। दीदी वो क्या है ना कि नई नई शादी हुई है ना मेरी और साल भर बाद जा रही हूँ, इसलिए वहाँ सबकी नजर रहेगी मुझ पर। सुनो बहू, पहली बात तो ये कि तू यूं बार बार साल भर बाद जाने का रोना मत रो मेरे सामने, कोई रोज नहीं जाना मायके समझी। और ये लो अपना मंगलसूत्र वहीं सुनार से ठीक करवा के पहन लेना, अब तो नहीं रहेगा ना तुम्हारा गला सुना। सासू माँ ने मुंह बनाए हुए कागज की पुड़ियों में रखा टूटा मंगलसूत्र बहू के हाथ में थमा दिया। जी मम्मी जी, ये लो भाभी, अब तुम्हारा बैग तैयार हो गया। Thank you दीदी, आप ना होती तो पता नहीं कैसे मेरा बैग तैयार हो पाता। अपने उतरे हुए मुंह पर की फीकी मुस्कुराहट भी करते हुए कहा, कुछ सीखो अपनी ननद से, अभी कितनी छोटी है वो तुमसे। जी मम्मी जी, और सुनो बहू जैसा सामान लेकर जा रही है वैसा ही लेकर आना, घिस घिस कर मत इस्तेमाल करना, किसी और को तो बिल्कुल मत देना इस्तेमाल करने के लिए। जी मम्मी जी, और हाँ, जैसे अपने पापा के साथ जा रही हो वैसे किसी के साथ वापस आ जाना, यहाँ से कोई नहीं जा पाएगा तुम्हें लेने। जैसी मेरा एक फोन है जाए चुपचाप चली आना, ध्यान रखना कोई मुझे फोन करके तुम्हारी सी राबिश ना करे कि कुछ दिन और रह लेने दो, मैं किसी की नहीं सुनूंगी। कितने दिन के लिए जा रही मैं मम्मी जी? बहू ने उत्सुकता वंश पूछा। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दिन, बस पाँच दिन। लेकिन मम्मी जी पहले तो आपने पंद्रह दिन का बोला था, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है भाभी, कौन रहता है पंद्रह दिन मायके में? चलो मेरी ओर से दो दिन की मोहलत और ले लो, मगर आठवें दिन यहाँ नजर आनी चाहिए। आप ननद ने कमर पर हाथ रखकर बड़े अदब से का गला भरा और सब गले में घुट कर रह गए। बहू ने बस हाँ में सर हिला दिया। सुनो भाभी, जैसी जा रही वैसी आना, कोई पढ़ी पढ़ कर मत आ जाना। या ननद ने आंख मारते हुए कटाक्ष किया। नहीं दीदी, ऐसी कोई बात नहीं होती वहाँ, वो तो हम खूब जानते हैं, बहुत हवा में उड़ती हो मायके से आकर। माफ कीजिए दीदी, आगे से ऐसा नहीं होगा। बहू ने सबके पैर से और सबसे विदा लेके चली गई मायके। बहू के जाने के बाद मम्मी जरा निधि दीदी को फोन लगाओ, पूछो उनसे कब तक आ रही है यहाँ। हाँ ठीक है, बात करती है। हेलो, हाँ निधि बेटा, तो कब आ रही है यहाँ? क्यों हुआ, रो क्यों रही हो, सब ठीक तो है ना? नहीं आ रही मम्मी मैं, निधि ने रोते हुए कहा। क्यों, क्या हुआ, दामाद जी भी आ रहे हैं ना तेरे साथ? फिर अचानक क्या हुआ, नहीं आ रही कोई भी, मेरी सास ने जेवर दे रही है ना अच्छी साड़ियाँ, बिना जेवर और कपड़ा के क्या नाक कटवाऊं वहाँ आकर, ऊपर से मायके आने का ताना। सुनो वो लोग दो दिन के लिए क्या करूँगी वहाँ आकर।
इसलिए मैं नहीं आ रही। मम्मी निधि ने जलाते हुए कहा, हे भगवान, मेरी बेटी की तो किस्मत ही फूट गई, कैसी बुरी सास मिली है तुझे। भाभी चली गई क्या आपने मायके? हाँ बेटा, अभी थोड़ी देर पहले गई, आंसू पोंछते हुए माँ ने जवाब दिया। भगवान आप जैसी अच्छी सास सबको दे। हेलो हेलो मम्मी, आवाज नहीं आ रही आपको। निधि बेटा रुक जरा, थोड़ी देर मैं फोन करती हूँ तुझे, कहकर माँ ने फोन के दिया। हेलो बहू, तू आराम से रह रह आना अपने मायके, आखिर साल भर बाद जा रही है ना, मैं भेज दूंगी अपने बेटे को तुझे लेने के लिए, बेकार में तेरे पापा परेशान होंगे, तू बेफिक्र होकर ज़्यादा दोस्तों या रिश्तों को शक करे या फिर शेरों को सवा शेर मिल ही जाता है। इसलिए दूसरे की बेटी को उतना ही प्यार सम्मान दे जितना आप अपनी बेटी के लिए साथ दे, या कहूँ कि दूसरे घर की बेटी को इतना ही जिल्लत दे जितनी जिल्लत आप अपनी बेटी के लिए सहन कर सकते हैं। जैसी करनी वैसी भरनी।